Hello everyone, study with us में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज इस वीडियो में जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो हैं संवैधानिक और गैर संवैधानिक संस्थाएं, या कहें कि कॉन्स्टिट्यूशनल और नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज जो हैं इंडिया में, हम उसके बारे में आज डिस्कस करेंगे। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें ताकि ऐसे वीडियोस आपको मिलते रहें। तो ये जो है एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं, ठीक है, बहुत ही कंफ्यूज किए जाते हैं इसमें क्वेश्चंस दे देकर। तो अच्छे से अगर आप इसे देख लेते हैं तो आपका जो है कंसेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो संवैधानिक और गैर संवैधानिक संस्थाएं, तो पहले बात करते हैं संवैधानिक संस्थाओं की। तो यहाँ पर मैंने जितनी भी बॉडीज लिखी हैं इन सभी बॉडीज पर जो है अगर आप अलग से वीडियोस चाहते हैं, जैसे कि चुनाव आयोग हो गया, राज्य वित्त आयोग हो गया, ठीक है, राष्ट्रीय जो बैकवर्ड क्लास के लिए कमीशंस हैं वो हो गया, इन सब पे अलग वीडियोस चाहते हैं तो कमेंट करके जरूर बताएं, ठीक है। अगर लगभग सौ लोग अगर मुझे कमेंट करके बता देते हैं तो इस पे जो मैं हर एक पर मैं जो है अलग से वीडियोस बना दूंगा, यानी कि इन सभी संस्थाओं से जितने भी सवाल पूछे जाते हैं वो भी आपको जो है क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। संवैधानिक संस्थाएं होती क्या हैं? तो संवैधानिक संस्थाएं वह संस्थाएं होती हैं जिनका वर्णन भारतीय संविधान में कहीं ना कहीं किया गया है, तो वो कहलाती हैं संवैधानिक संस्थाएं। और गैर संवैधानिक वह संस्थाएं होती हैं जिनका वर्णन संविधान में नहीं किया गया है, बल्कि जिसका गठन संसद में किसी विधेयक या कहें कि किसी कानून के द्वारा जिसका गठन किया गया है, उसे गैर संवैधानिक संस्थाएं कहते हैं। या हम ऐसा कहें कि ऐसी संस्थाओं को हम संविधिक आयोग या फिर संवैधानिक कमीशंस कह सकते हैं, ठीक है, जो कि संसद में कानून के द्वारा गठित किए गए हैं, ठीक है। तो इतना पॉइंट आपको याद रखना है संवैधानिक और गैर संवैधानिक संस्थाओं के बारे में। बात शुरू करते हैं इलेक्शन कमीशन से। तो इलेक्शन कमीशन जो है ये संवैधानिक संस्था है। स्टेट फाइनेंस कमीशन ये भी संवैधानिक संस्था है। National commission for backward classes, इसका वर्णन भी संविधान में देखने को मिलता है, ठीक है। संविधान का भाग पंद्रह और अनुच्छेद तीन सौ चौबीस में इसका वर्णन देखने को मिलता है, ठीक है। National commission for backward classes हो गया, national commission for scheduled tribes हो गया, comptroller and auditor general of India हो गया, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया और सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, इन सभी के बारे में संविधान में विस्तार से बताया गया है। तो इस कारण ये सारी की सारी संस्थाएं जो हैं ये संवैधानिक संस्थाएं हैं। अब बात करते हैं उन संस्थाओं के बारे में जिसका गठन जो है संसद में कानून के द्वारा किया गया है, ठीक है।
पहला है सी एस I R यानी कि Council of Scientific and Industrial Research. ये एक संस्था है जिसका गठन जो है संसद ने कानूनी तरीके से किया है। दूसरा है National Investigation Agency, N I A जिसे हम कहते हैं, ठीक है। इसका इसके बारे में भी जो है संविधान में कहीं कोई भी वर्णन नहीं मिलता है। फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया हो गया, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया हो गया, लॉ कमीशन ऑफ इंडिया हो गया, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन हो गया, सेबी हो गया, नाबार्ड हो गया, नीति आयोग हो गया, सी बी आई हो गया और आर बी आई। ये सारे के सारे जो हैं ये गैर संवैधानिक संस्थाएं हैं, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट जरूर लें और ये सारे के सारे पॉइंट्स जो हैं आपको याद रखने हैं क्योंकि एग्जाम में यहां से सवाल पूछे जाते हैं। और इन सभी को अगर आप एक्सप्लेन करके पढ़ना चाहते हैं तो कमेंट करके जरूर बताएं। इन सभी से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जैसे कि सेबी का हेडक्वार्टर कहाँ है, सेबी की स्थापना कब हुई, सेबी का वर्तमान में चेयर कौन है, चेयरमैन कौन है और सबसे पहला चेयरमैन कौन था, नीति आयोग का गठन कब किया गया, नीति आयोग के जो चेयरमैन है वो कौन होते हैं या कौन है, ठीक है, वाइस चेयरमैन कौन है, काम क्या होता है इसका, सी बी आई का गठन कब किया गया, आर बी आई कब गठित की गई, पहला बैंक कौन सा था, कब इसका नेशनलाइजेशन किया गया, ये सब चीजें जो हैं यहां से पूछी जाती हैं, ठीक है। तो अगर आप एक्सप्लेनेशन चाहते हैं तो कमेंट करके जरूर बताएं। इसका स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आपको याद रहे कि कौन सी संवैधानिक संस्थाएं हैं और कौन सी गैर संवैधानिक। सो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.